आपके भाई रणवीर ने TRS clips हिंदी की शुरुआत की है। क्यों? आपके साथ नॉलेज शेयर करने के लिए। यह है इंडिया का सबसे स्मार्ट Podcast का सबसे smart clips channel TRS clips Hindi. Subscribe, click on the bell icon. जो transgender इंसान होते हैं उनके स्ट्रेंथ्स क्या होते हैं आपके अकॉर्डिंग? और ये मैं प्रोफेशनल स्टैंड पॉइंट से भी पूछ रहा हूँ, इंटेलेक्चुअल स्टैंड पॉइंट से भी पूछ रहा हूँ, स्पिरिचुअल स्टैंड पॉइंट से भी पूछ रहा हूँ।
अम, मुझे लगता है कि हर इंसान में कोई ना कोई अ, गुण होते हैं। अभी इसका मतलब ये नहीं कि हम सब संत हैं कम्युनिटी में। ऐसा नहीं है कि कम्युनिटी वाले जो ट्रांसजेंडर्स हैं कि कोई हम कोई गलती कर ही नहीं सकते। It might not be true, a lot of trans people might not agree with me, but this is about me as I can understand it. तो मुझे ये इंट्यूशन, इंट्यूटिव पावर्स कहिए, ये मुझे लगता है कि हम में है।
सिक्स्थ सेंस
शायद।
हम्म, आप में है। एज अ फ्रेंड मैं ये कह सकता हूँ कि आप में डेफिनेटली है।
<laughs> हाँ, इसीलिए मैंने कहा पर्सनली, मुझे किसी और के बिहाफ़ पे नहीं बोलना।
हम्म, हम्म।
कि क्या है कि हम एक transgender अ, कम्युनिटी के लिए रिप्रेजेंटेटिव नहीं बन सकते। हम अपने आप को रिप्रेजेंट कर रहे हैं as part of a community.
आपके साथ जब मैं बैठता हूँ ना, मुझे वो प्रोटेक्टिव वाइब फील होती है।
हाँ।
और, और ये सिक्स सेंस कि अगर मुझे, मैं कहीं, अ, अटक जाऊँगा लाइफ में तो मैं डेफिनेटली आपको कॉल करूँगा आपकी राय लेने के लिए।
<laughs> हाँ, और कोई तुम तुम्हारे साथ अ अ, कोई बुरी बुरा बर्ताव करेगा तो दीदी को कॉल करो।
हाँ, मतलब वो प्रोटेक्टिव।
<laughs> वो दे रही हूँ क्या मैं वाइब? <laughs> दीदी, जगत दीदी बना दी तुमने तो।
<laughs> आई, I don't know आप मेरे लिए क्या हो, बट वो वाइब प्रोटेक्टिव है और वाइब इंटुइटिव है।
<laughs> हाँ।
अभी भी मैंने इस Podcast, अ, को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको वहाँ लेके गया उस रूम में और आपसे काफ़ी सारे सवाल पूछे एनर्जी के बारे में, वाइब के बारे में, क्या फील हो रहा है आपको, क्या आपको लगता है कि यहाँ भूत है, वो भी पूछा मैंने आपसे।
<laughs> जी। हाँ, भूत नहीं, देखिए ये और this is a very good question क्योंकि क्या है मेरे हिसाब से हर एक स्पेस में ना जो ये आपको वैक्यूम लगता होगा, लोगों को ये वैक्यूम लगता होगा, पर यहाँ पर स्पिरिट्स हो सकते हैं।
हम्म।
ये आप मान के चलिए, डरिए मत। डरना क्या है? उनको तो इनफैक्ट जब मैंने आपको बोला कि सुबह उठ के तो उनको डरना चाहिए मेरे से, हमको क्या डरना है उनसे?
हम्म।
जब मैंने मेकअप और हेयर नहीं किया तो उनको डरना चाहिए मेरे से, दीदी से।
हम्म।
आप ये मान के चलो कि you know everything is possible, nothing is impossible.
hmm.
ये नहीं है कि आप ऐसा कट्टर सोच लेके चलो कि नहीं, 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 इससे डरना है, उससे नहीं करना है, ये नहीं करना है। किसने बोला है आपको ये सब?
मैं 22 साल की उम्र तक अकेले नहीं सोता था क्योंकि मुझे लगता था कि मेरे घर में कुछ है। <laughs> पर ये, ये, ये आपकी बिलीफ या, अ, जो भी आपका पर्सपेक्टिव है, इसकी शुरुआत कहाँ से हुई भूतों के बारे में?
करेक्ट, करेक्ट। ये तो मेरे को एक बात तो ना 90s की फ़िल्म्स को तो बैन करना चाहिए और आप सब लोगों को देखने चाहिए।
<laughs>
इतने बकवास, इतना भयानक, it is like a murder of cinema.
और फिर वो जो अ, और ये लोग बोलते थे जो रियलिस्टिक सिनेमा थी उसको आर्ट सिनेमा का नाम दे दिया।
हम्म।
जो अच्छे मूवीज़ बना रही थी दीपा मेहता, ये वो, इन लोगों को आर्ट सिनेमा बोल दिया। शबाना आज़मी ने बहुत अच्छे काम अच्छा काम किया, रेखा जी ने अच्छा काम किया, न नंदिता दास ने काम किया, इतना अच्छा काम किया इन्हों इन लोगों ने, उनको आर्ट सिनेमा का नाम दिया। क्यों? क्योंकि वो अ, पागल जैसे नाचती नहीं है या फिर you know ऐ ऐसा कुछ ब बकवास नहीं करती या फिर you know all these things.
हम्म।
ये सडनली उन्होंने बोला मासी है। अरे! मासी और क्लासी का ये क्या है? क्या किसने ना बोला है यार ये?
<chuckles> आपको कभी डर लगा है लाइफ में? मतलब भूतों से या ऐसे कोई ऑकल्ट चीज़ों से?
हाँ, हाँ, मेरे को तो वो पैसेज में तो अ, हमने लाइटें लगवाई थी। हमारी रूम्स यहाँ पे एक किचन है, ये मम्मी-डैडी का रूम है, ये हमारा रूम था, ये किचन था। उधर से एक पैसेज था, उधर से हमको अ, वो विंडोज़ के उधर एक बहुत ही मतलब खाली सुनसान जगह दिखती थी, वहाँ पे कोई लाइट नहीं।
हुँ।
तो एक लाइट आत आती जाती थी फ्लिकरिंग। तो हमारी तो बाबा इतना हमारा प्रेशर ही रुक जाता था।
<chuckles>
रात को तो हम लोग बोलते थे कि रहने दो भैया इधर ही कर दो या कुछ बंदोबस्त कर देना बाजू में।
<laughs>
तो क्योंकि क्या है कि हमको सिखाया जाता था, हम बच्चे थे तभी डरते थे।
हुँ, हुँ।
तो ये सिखाया गया था कि you know अ, 3 बजे से 4 बजे तक ये है, तुम बाहर मत जाना, ये मत करना, काला क काले कपड़े मत पहनना, अ, you know रात को अ, आप नाग मत बोलो, ये मत करो, ये काटो मत अपने क्या-क्या बात बोला है यार हमें।
<chuckles> <chuckles> शीशे के सामने ब्लडी मैरी मत बोलो।
हाँ, शीशे के सामने मत सोओ।
<chuckles> ये सब <laughs> पर आप हुँ।
सी शीशे के सामने पैर मत डालो। मैंने ऐसे सो सोचा कि चलो यार ठीक है, आपको सुला ही रहे हैं ना, आपको कुछ किसी ने गलत नहीं किया, आपको किसी ने अ, क्योंकि क्या है कि अगर आप अ, आपने कुछ गलत नहीं किया टू इन्वोक और टू एलिसिट अ रिस्पॉन्स कि आप उनसे कुछ गलत अ, फरमाइशें नहीं की आपने, क्यों करते हैं ना लोग बुलाते हैं, ये वो करते हैं लोग।
हुँ। हुँ। हुँ।
तो अब आपका इंटेंशन अगर गलत नहीं है, तो आपके साथ गलत नहीं होगा।
हुँ।
ये मैंने देखा है।
कहा जाता है कि जो भूत होते हैं या ये जो आत्माएँ होती है सॉरी भूत नहीं भूत नहीं, आत्माएँ।
ए भूत मत बोले, what is भूत? क्या अभी तुम 90s के डायरेक्टर के जैसे भूत।
सॉरी, सॉरी, सॉरी आत्माएँ होती है।
भूत पे मूवी बनी थी। भूत भूत हूँ मैं, ऐसा।
<laughs> जहाँ रेखा भूत थी?
नहीं, How dare you?
फिर?
रेखा खून भरी मांग में थी, वो उसका पुनर्जन्म ऐसा दिखाया था, वो कोई मरी-वरी नहीं थी, उसको अ, एलिगेटर ने उसको मगरमच्छ के अ, सोनू वाले ने फेंका था, कबीर बेदी ने लात मारी थी उसको।
कौन? ओके। हाँ, ये सीन याद है।
बट वो वापस वो भूत नहीं थी और वो भूत क्या भूत उर्मिला मातोंडकर उसको नेशनल अवार्ड मिला।
ओके। उर्मिला उर उर्मिला मातोंडकर, हाँ।
हम्म, दीदी नमस्कार, खूप मोठी फॅन आहे मी।
हुँ, याद है अब। <laughs> <laughs> हर जीव के कुछ चाहतें होती हैं, ठीक है?
हम्म.
जैसे अ, ह्यूमन बीइंग्स का का होता है रो रोटी, कपड़ा, मकान, प्यार, स्टोरी टेलिंग ये वो।
हाँ।
उसी तरह आत्माओं के इन- आ, आत्मा की इंटेंशंस क्या होती है? उनकी चाहतें क्या होती है अकॉर्डिंग टू you?
पता नहीं, honestly I can't tell.
hmm. I think मुक्ति उनकी चाहत होती होगी।
Some people probably uh, अगर आप मुझे पूछें कि अगले अगले जन्म में आप सुशांत ही बनना चाहेंगे तो नहीं, नहीं, नहीं।
नहीं? क्यों?
क्योंकि सिर्फ सुशांत ही जानते हैं कि उन्होंने कितना सहा है और क्या-क्या सहा है।